पारशिवनी पुलिस विभाग की ओर से मिली जानकारी के अनुसार पारशिवनी पुलिस सीमा के भीतर सालई मोकासा गांव के पास नाले के किनारे जंगल झाड़ियों में मोह फूल की अवैध शराब तैयार करने की गुप्त जानकारी गुरुवार को पारशिवनी पुलिस विभाग को मिली थी।
पारशिवनी पुलिस विभाग के अधिकारियों को इस घटना की जानकारी मिलते ही तुरंत पुलिस उप निरीक्षक न्यायनोबा पलनाटे, पुलिस उप निरीक्षक नागुलवार, पुलिस अमलदार चौहान घटनास्थल की ओर रवाना हुए। सालाई मोकासा नाले किनारे पर छानबीन करते समय नाले किनारे एक शख्स हाथ भट्टी लगाकर उस पर मुंह फूल शराब तैयार करते हुए दिखा। पुलिस को देखते ही शराब तैयार कर रहा शख्स वहां से भागने में सफल रहा। तुरंत इस घटना की जानकारी संबंधित पुलिस उप निरीक्षक पारशिवनी थानेदार राहुल सोनवाने को दी। घटना की जानकारी मिलते ही पारशिवनी के थानेदार राहुल सोनवाने घटनास्थल पर दाखिल हुए, जहां घटनास्थल का जायजा लेने पर घटनास्थल पर पाँच सौ लीटर शराब मुंहफूल शराब तैयार करने के लिए उपयोग में लाया गया। साथ ही तैयार की गई चार लीटर मुंहफूल शराब और अन्य सामग्री पुलिस ने जब्त की, जबकि कुल मिलाकर तिरपन हजार नौ सौ छियालीस रुपए का मुद्देमाल पारशिवनी पुलिस ने घटनास्थल से जब्त किया। यह कार्रवाई माननीय सहायक पुलिस अधीक्षक और उप विभागीय पुलिस अधिकारी अशित कामले के मार्गदर्शन में पुलिस स्टेशन पारशिवनी के थानेदार Rahul Sonawane, P S I Palnate, P S I Nagulwar, police अमलदार पृथ्वीराज चौहान ने यह कार्रवाई की। पारशिवनी से बीसीएन न्यूज के लिए रुपेश खंडारे की रिपोर्ट।